सुनो भारत की सभी लड़कियों, आपके लिए एक संदेश है कि आप अपने पिता को समझो। आज की वीडियो, आज का संदेश, आज का विचार इस एक लाइन पर केंद्रित है और वजह यह है कि मुझे अभी यानी कल 27 26 फरवरी को मेरी बहन, जो कि मेरा जो हॉस्पिटल जिनके नाम पर है, Rajji Ram memorial mind care hospital and research centre, Rajji Ram ji जो है वो मेरे चाचा जी हैं, जो कि इस दुनिया में नहीं हैं। करीबन 28-29 साल की एज के अंदर वो एक्सपायर हो गए थे। तो उनकी बेटी है, जिस बेटी को मैंने भी खिलाया है। और यूँ माने कि जब चाचा जी दुनिया से चले गए तो उस वक्त मेरा उसके साथ में बहुत ज़्यादा एक अटैचमेंट हो गया, बहुत ही ज़्यादा एक लगाव हो गया। और आज यानी कि कल का जो दिन था, जिसके अंदर हमने उसके लिए एक रिश्ता देखा, हमारी पहले बातचीत हुई, वो आए, हम फिर उसके बाद उनके यहाँ पर गए। तो उस पूरी एक सिचुएशन के अंदर मेरे अंदर जो एक भाव आ रहे थे, मैं जो फील कर रहा था, वो मैं एक पिता को फील कर रहा था। और मैं ये फील कर रहा था कि भारतीय संस्कृति के अंदर, कि भारत के अंदर एक जो पिता है वो क्या कुछ महसूस करता है। और दोस्तों, मैं आप सभी को और ख़ास तौर पर भारत की सभी लड़कियों को ये बताना चाहता हूँ कि पिता क्या है, फादर जो है वो क्या है। मुझे लगता है कि इस वीडियो के बाद में आपके जीवन के अंदर बहुत सारे जो समस्याएं हैं, जो परेशानियां हैं, जो कष्ट हैं, वो ख़त्म होंगे और आपका रास्ता एक खुशी का, हंसी का, जीवन के अंदर हर्ष का, उल्लास का और अपने जीवन की जो आपकी जो जीवन की क्वालिटी ऑफ लाइफ है वो बढ़ेगी। इस वजह से ही मैं आप सभी के साथ में ये सारे विचार शेयर करना चाहता हूँ। पहली बात तो ये कि पिता जो है वो एक इंसान से ज़्यादा एहसास है।
कि वो आपको प्रोटेक्ट करता है, आपको बड़े होते हुए देख, देखता है, आपको वो सक्षम करना चाहता है, आपको वो अपने पैरों पर खड़ा होना सिखाना चाहता है। वो चाहता है कि आप अपने पैरों पर खड़े हो, आप बहुत से जो मुकाम है वो हासिल करो। वो आपकी सफलता से सफल होना चाहता है, वो आपकी सफलता से सफल होना चाहता है। दोस्तों, जब एक बेटी बड़ी हो जाती है तो उसके पिता के मन के अंदर एक भाव होता है कि मेरी बेटी जो है वो किसी अच्छे घर में जाए, मेरी बेटी का जो ससुराल है वो बहुत अच्छा हो। और सबसे ज़्यादा उसको अगर कुछ प्रिय होता है तो वो ये कि उसका जो दामाद है, यानी कि जो बेटी का जो हस्बैंड होगा वो बहुत ही अच्छा हो, उसके अंदर वो सारी क्वालिटीज़ हो, वो सारे गुण हो, जिसका जो भाव है, उन सब गुणों का जो भाव है वो हिंदू सभ्यता में, हिंदू संस्कृति के अंदर मैं आपको बताना चाहता हूँ। ये संदेश मेरा सभी लड़कियों को है, तमाम धर्मों की लड़कियों को है, तमाम संस्कृति की लड़कियों को है कि हिंदू सभ्यता में, हिंदू धर्म के अंदर जो दामाद होता है, जब वो आते हैं, शादी होती है, तो उस वक्त उनको एक विष्णु जी का रूप माना जाता है कि जैसे विष्णु भगवान हैं उस तरीके से वो आए हैं। और हमारे घर में जो लक्ष्मी हैं उन, उनके साथ में उनकी जोड़ी जो है वो बनेगी और वो अपने घर के अंदर लक्ष्मी को लेकर जा रहे हैं। दोस्तों, ये जो चीज़ें हैं मुझे कहीं ना कहीं विष्णु जी, लक्ष्मी जी, इनके पीछे का जो भाव है उसके साथ मुझे ज़्यादा कनेक्ट करती है कि एक लड़की को जैसे बड़ा किया जाता है, उसको बहुत सारी चीज़ें वो अपने आप सीख लेती है, बहुत सारी चीज़ें उसको सिखाई जाती है। आज के ज़माने में हर प्रकार की एजुकेशन वो लेती है और वो जब किसी मकान के अंदर प्रवेश करती है तो तुरंत बाद में वो मकान जो है वो घर हो जाता है। और इसी प्रकार से जब एक पिता उस लड़की के लिए लड़का देखता है तो वो देखता है कि वो नशे से मुक्त हो, वो नशा ना करता हो। वो देखता है कि ये लड़का कितना सक्षम है परिवार की जिम्मेदारी उठाने में।
ये लड़का क्या कुछ करता है, कामकाज क्या करता है, इसके दोस्त लोग कैसे हैं, इसकी संगति कैसे हैं, इसके परिवार के लोग कैसे हैं। मुझे यहाँ पर जो जेनेटिक, जो हमारी मेडिकल साइंस में जो जेनेटिक के बहुत सारे जो फैक्टर्स हैं, सिद्धांत है, वो भी मुझे यहाँ पर उनको और समझने का मौका मिला कि एक आम जो पिता है वो भी उसके परिवार को देखता है तो वहाँ से उसके जीन्स का भी पता चलता है। तो अल्टीमेटली मेरा सभी लड़कियों को यही संदेश है कि आपके जो पिता हैं वो आपके लिए एक विष्णु जी अपने घर के अंदर लाना चाहते हैं। जो पिता का जो घर है, जिस दिन एक बेटी पैदा होती है उसी दिन कहा जाता है कि लक्ष्मी घर पे आई है। और जब वो बेटी उस घर से विदा होती है अपने ससुराल की ओर, तो उससे पहले उस घर को एक विष्णु जी देती है। तो ये भाव मुझे इस वजह से भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी लगे, क्योंकि लड़कियों को ये समझना चाहिए कि उनके पीछे उनके पिता का एक बहुत ही बड़ा हाथ है। वो इस बात को समझे और ये इस वजह से समझे बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि वो जैसे ही अपनी पढ़ाई पूरी करती है और अपने घर से बाहर निकलना पड़ता है पढ़ाई पूरी करने के लिए, लेकिन बाहर निकलने के साथ ही उनको बहुत सारी जो गंदगी है उसका सामना भी करना पड़ता है। अच्छाई बहुत कम है और गंदगी बहुत ज़्यादा है। दोस्तों, घर के बाहर तो ऐसा ही माहौल होता है, आप अपने घर के बाहर निकलो गंदगी ज़्यादा मिलेगी, अच्छाई अच्छी जगह कम मिलेगी। लड़कियों को चाहिए कि वो अच्छी जगह अच्छाई के साथ में अपने आप का जुड़ाव करें, गंदगी को वो हटाते रहें, गंदगी से वो जितना होते हो सके दूर रहते रहें। ऐसे बहुत सारे सेब मिलेंगे जो कि सड़े हुए हैं, उन सेबों के अगर आप संपर्क में आओगे तो आप भी सड़ जाओगे, आप भी खराब हो जाओगे और उसका एक ही इलाज होगा कि आपको काटना पड़ेगा। उस सड़े हुए सेबों का भी एक इलाज है कि उनको काटना पड़ेगा। आप अपनी ज़िंदगी के अंदर बहुत अच्छे से अपने प्यार के साथ, अपने बहुत ही लगाव के साथ, सभी लोगों के साथ में, आपके जो फैमिली मेम्बर्स है प्यार के साथ में अपने जीवन यापन कीजिए, खुशियाँ मनाइए, हर प्रकार का उत्सव आप कीजिए और आपका जो प्यार है वो आपके काम के साथ में, यानी आपकी पढ़ाई के साथ में, आपका, आप जिस भी मिशन के अंदर लगे हो, भले वो medical science, non medical science, commerce, arts, UPSC, कोई भी काम, जिस काम के साथ में आप लगे हुए हो, जो भी पढ़ाई के साथ लगे हो, बहुत अच्छे से उसको कीजिए। आप सफलता के जो मुकाम है वो हासिल कीजिए। आपकी सफलता से आपके पिता की जो कॉन्फिडेंस, उसका जो गर्व है वो और ज़्यादा अच्छा होगा। और आप अपने पिता के साथ मिलकर, आप अपने परिवार के साथ मिलकर आपके घर के अंदर एक विष्णु जी लेकर आ सकते हैं। ये क्षमता सिर्फ आपके अंदर है। दोस्तों, विष्णु जी आने का मतलब ये है कि एक ऐसा इंसान आएगा, और अब मैं जो बातें कह रहा हूँ वो मैंने खुद ने फील की है। मेरी जो छोटी सिस्टर है जिसकी हमने शादी की, और जो जीजा जी हैं वो उनका व्यवहार से, उनके स्वभाव से सभी लोगों ने ये महसूस किया है कि हमारे घर में यकीनन विष्णु जी आए हैं। उनका नाम है वेद प्रकाश जी। मैं नाम भी लेना चाहता हूँ ताकि लोग कनेक्ट भी करें। उनकी वाणी, उनका व्यवहार, उनका बातचीत का तरीका, नशा मुक्त जीवन, शादी को लगभग एक साल होने को है, तो हमने बहुत अच्छे से ये महसूस किया है कि हमें ये महसूस हुआ है, एक फील हुआ है कि जैसे एक भगवान किसी घर के अंदर आते हैं, उसी प्रकार से जो विष्णु जी है वो हमारे बीच में आए हैं, हमारे साथ में वो जुड़े हैं। क्योंकि जो फ़र्ज होता है एक पिता का, एक बेटी को लेकर जो एक फ़र्ज होता है, जैसे ही शादी होती है तो फ़र्ज उतर जाता है। और वो फ़र्ज किस प्रकार का कि ये जो बच्ची है वो आगे बढ़े, ये बच्ची ग्रो हो, अपने जीवन के अंदर बहुत कुछ ये अचीव करे, बहुत कुछ ये अचीव करे, और इसके साथ में इसका एक अपना घर हो, ये भी एक फ़र्ज होता है पिता का। और अपने जीवन के अंदर ये बहुत ज़्यादा खुश रहे। तो दोस्तों, खुशी के लिए एक इंसान, अच्छा इंसान होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, और उसके अंदर नशा मुक्ति बहुत ज़्यादा एक अव्वल दर्जे का एक गुण है। तो नशा मुक्ति, बातचीत, व्यवहार, स्वभाव और एक रेस्पेक्ट देने का जो वो जो एक गुण है वो बहुत ज़रूरी है। मैं एक संदेश, एक मैसेज, अंतिम मैसेज मैं लड़कियों को और देना चाहता हूँ कि भले जीवन में कुछ भी हो, आपके जो भी मुख्य मुख्य रिश्ते हैं, भले पिता के साथ में हो या फिर आपके हस्बैंड के साथ में आपका रिश्ता है, जिसको एक भाव है कि वो विष्णु जी आए हैं आपको लक्ष्मी के रूप में स्वीकार करने, और आप उनके घर की लक्ष्मी बनोगे, उनके घर का जो वैभव है, उनके घर के जो मान सम्मान प्रतिष्ठा है, उसको आप बढ़ाओगे।
तो इसके अंदर एक बहुत ज़रूरी बात हो जाती है, भले परिस्थिति कैसी भी हो, भले कोई लड़ाई हो जाए, भले कोई वाद विवाद हो जाए, भले कुछ भी हो, लेकिन आपको उनको हमेशा रेस्पेक्टफुली बात करनी है, हमेशा उनको रेस्पेक्टफुली आपको उनके साथ में वार्तालाप करना है। कभी भी आपके जो रेस्पेक्ट का जो लेवल है वो नीचा ना आए। और ये बात विष्णु जी के लिए भी है कि आप अपने घर की लक्ष्मी के साथ में भले किसी भी प्रकार की कोई भी परिस्थिति हो जाए, रेस रेस्पेक्ट का आप ध्यान रखोगे, रेस्पेक्टफुली आप उनके साथ बातचीत करोगे। दोस्तों, समस्या कैसी भी है, समाधान के रास्ते जो है हमेशा खुले रहेंगे। ये मेरा आखिरी जो संदेश है, इसको हमेशा अपने जहन में बैठा के रखें। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। इस वीडियो को यहाँ तक देखा, मेरे संदेश को देखा, अच्छा लगा हो तो इसको लाइक करें, आपकी बातों को, आपके विचारों, आपकी भावनाओं को मुझे कमेंट करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लड़कियों तक पहुंचाएं और ख़ासतौर पर भारत की लड़कियों तक पहुंचाएं। बहुत बहुत धन्यवाद। अच्छे लगे तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी करें और बेल आइकन दबाएं। बहुत बहुत थैंक यू. जय हिंद, जय भारत।